हाय गाइस, मैं हूँ शालू, आपका स्वागत है हमारी आपकी रसोई में। आज हम बनाने जा रहे हैं कढ़ाई पनीर, जो बहुत ही टेस्टी होती है और हर किसी को पसंद आती है। लेकिन आज हम नए तरीके से बनाएँगे, जो जल्दी बन जाती है और टेस्टी होती है, बिना झंझट के बनती है। आइए चलते हैं बनाने। मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया है। सबसे पहले हम अपनी प्याज को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं फ्राई करनी है, बस हल्की सी करनी है, सॉफ्ट करनी है। फिर फिर चलाते हुए सॉफ्ट करनी है, नहीं तो हमारी ये जल सकती है। ये हमारी सॉफ्ट हो चुकी है, अब हम इसे बर्तन में निकाल लेंगे। इसी में ही हम अपनी ये शिमला मिर्च भी फ्राई कर देंगे। इसे भी हमें लगातार चलाते हुए ही सॉफ्ट करनी है। ये हमारी भी सॉफ्ट हो गई है, अब हम इसे भी निकाल लेंगे। अब हम सब्ज़ी बनाने के लिए इसमें ऑयल डालेंगे। ये मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। ये मसाले लिए हैं, दो तेज पत्ता, दो इलायची, कुछ काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और ये दालचीनी। हम इन्हें अपने ऑयल में डाल देंगे। तो हमें ऑयल को बिल्कुल धीमी आँच पे ही रखना है, नहीं तो हमारे मसाले जो है जल जाएँगे। ये मैंने प्याज लिया है तीन मीडियम साइज़ की, इनको मैंने घिस के लिया है। अब हम इसे चलाते हुए पकाएँगे। हमें इसे हल्का ब्राउन करना है। ये हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसके अंदर अपने मसाले डालेंगे।
एक चम्मच ये मैं मीट मसाला डाल रही हूँ। ये आधी चम्मच किंग किंग मसाला है। ये आधी चम्मच धनिया पाउडर और ये है गरम मसाला। और ये आधी चम्मच मैं ले रही हूँ धनिया, ये मैंने धनिया, अजवाइन और सौंफ, जीरा, इनको मैंने रोस्ट करके कूट लिया है। मैं वो मसाला डाल रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। ये आधी चम्मच लाल मिर्च, ये आधी चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा तो कश्मीरी लाल मिर्च लिए कलर के लिए। अब हम इन मसालों को एक मिनट तक इसी में भूनेंगे। हमें एक मिनट तक सिर्फ़ इसे मीडियम पे नहीं करना, हमें बिल्कुल स्लो पे करना है, नहीं तो मसाले हमारे जल जाएँगे। हमें लगातार चलाते हुए ही पकाना है। अब हम इसके अंदर टमाटर प्यूरी डाल देंगे। ये मैंने तीन टमाटर लिए हैं, उसको मैंने कद्दूकस में घिस लिया है कि प्यूरी में आप चाहे तो प्यूरी भी यूज़ में ले सकते हैं। अब हम इसे भी पकाएँगे। इसे मैं मीडियम फ्लेम पे पकाऊँगी ताकि जल्दी से हमारा टमाटर पक जाए। स्लो हाई नहीं करना है हमें, इस चीज़ का ध्यान रखना है। इस तरीके से सब्ज़ी बनाने से हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और जल्दी बन भी जाती है। ये देखिए हमारा मसाला पक चुका है। साइड साइड में तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। जूम करके दिखा देती हूँ मैं, ये देखिए। इसका मतलब यह है कि हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हम इसके अंदर अपनी प्याज और शिमला मिर्च डाल देंगे। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। हमें जितनी ग्रेवी रखनी है, हम उस हिसाब से इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। और इसके अंदर मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट भी डाला है। सॉरी, मैं बताना भूल गई।
अब हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएँगे, जब तक इसमें बॉईल ना आ जाए। और बॉईल आने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। अब हम इसके अंदर नमक डाल देंगे टेस्ट के अनुसार। अब हम इसे ढक कर पकाएँगे। ये देखिए हमारे सब्ज़ी में उबाल आ गया। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। हमारी सब कुछ पका हुआ है, बस हमें पानी ही पकाना है। ये देखिए हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। हमें इतनी ही रखनी है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे। ये मैंने पनीर ली है। ये 200 ग्राम पनीर लिए रखी है मैंने। हम, मैं इसे अब डाल दूँगी। आप चाहे तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं। आपको जैसी पसंद हो, मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। अब हम इसे सिर्फ़ एक मिनट के लिए इसके अंदर पकाएँगे। ये देखिए हमारी बनके तैयार हो गई है। हमारा, हमारी सब्ज़ी का तेल ऊपर आ चुका है। देखिए कितनी बढ़िया कलर आया है इसमें। अब हम इसके अंदर धनिया डाल देंगे। अब हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी कढ़ाई पनीर बनके रेडी हो गई है। आप इसे रोटी, नान, चावल किसी भी साथ आप खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.